हेलो गाइस, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज से हम शुरू कर रहे हैं करंट अफेयर्स की एक सीरीज, जो कि आपको पूरा जनवरी से अभी तक जून तक के करंट अफेयर पूरे मिल जाएंगे और उसके बाद हम कंटिन्यू करेंगे। तो आज हम शुरू कर रहे हैं एक से पंद्रह जनवरी के और उसके बाद ये सीरीज चलती रहेगी। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो आज का पहला क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा कौन सी नई मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च की गई है? कौन सी नई एप्लीकेशन लॉन्च की गई है? तो ये लॉन्च की गई है मनी, एम ए एन आई, ठीक है, मनी एप्लीकेशन लॉन्च की गई है। ये बेसिकली उन लोगों के लिए है जो ब्लाइंड हैं, दृष्टिबाधित हैं, उन लोगों के लिए जो हमारे पास नोट्स होते हैं, करेंसी नोट्स होते हैं, उनको पहचान करने में ये मदद करेगी, वो नकली है या असली है। तो ये लॉन्च किया भारतीय रिजर्व बैंक ने, ठीक है। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में रेलवे बोर्ड ने अपने किस अधिकारी का सेवा विस्तार किया है, अधिकारी को सेवा विस्तार दिया है? तो ये दिया गया है विनोद कुमार को, ठीक है। ये हमारे चेयरमैन थे और अब इनको और सेवा विस्तार देके आगे चेयरमैन के लिए इनका टाइम बढ़ा दिया गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन, हाल ही में उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन कॉरपोरेशन ने महिलाओं की सुरक्षा के लिए कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च किया है आपको बताना है। कामनी, दामिनी, यामिनी या मनी, कौन सा मोबाइल ऐप? तो ये है Damini mobile app. B, B option हो जाएगा आपका, दामिनी मोबाइल ऐप उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन कॉरपोरेशन ने महिलाओं की सुरक्षा के लिए लॉन्च किया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम। दो जनवरी दो हज़ार बीस को गुरु गोबिंद सिंह जी की कौन सी जयंती मनाई गई? कौन सी जयंती मनाई गई है दो जनवरी दो हज़ार बीस को गुरु गोबिंद सिंह जी की? तो ये मनाई गई तीन सौ पचपनवीं जयंती, ठीक है। तीन सौ पचपनवीं जयंती मनाई गई है गुरु गोबिंद सिंह जी की दो जनवरी दो हज़ार बीस को। गुरु गोबिंद सिंह जी सिख धर्म के दसवें गुरु थे तथा अंतिम गुरु भी थे ये। वो अब सोलह सौ पचहत्तर में यानी कि सिक्सटीन सेवेंटी फाइव में अपने पिता गुरु तेग बहादुर की शहादत के बाद छः वर्ष की आयु में गुरु बन गए थे, ठीक है। और इन्होंने ही खालसा पंथ, खालसा पंथ की स्थापना भी की थी, ठीक है। तो चलिए बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। मुंबई अहमदाबाद रूट पर भारतीय रेलवे द्वारा उन्नीस जनवरी को कौन सी ट्रेन चलाई गई? कौन सी ट्रेन चलाई, चलाई गई मुंबई और अहमदाबाद रूट पर? तो ये चलाई गई तेजस एक्सप्रेस, ठीक है। B answer is right, Tejas express चलाई गई। यह ट्रेन हफ्ते में कितने दिन चलेगी? छः दिन चलेगी, वीरवार को छोड़ के, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, 107वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस किस शहर में आयोजित की गई? तो आपको बताना है एक सौ सातवीं, वन जीरो सेवन्थ भारतीय विज्ञान कांग्रेस किस शहर में आयोजित की गई? तो ये की गई सी, बेंगलुरु। सी ऑप्शन सही है, ठीक है। बेंगलुरु में किया गया, बेंगलुरु में किया गया इसका उद्घाटन या आयोजित बेंगलुरु में की गई, ठीक है। तो इसमें बेसिकली क्या है इम्पोर्टेंट, तो जो इसकी थीम है वो इम्पोर्टेंट है। इसकी थीम थी विज्ञान व तकनीक ग्रामीण विकास, ठीक है। इसकी थीम क्या थी? विज्ञान व तकनीक ग्रामीण विकास। और इसका उद्घाटन किसने किया था? इसका उद्घाटन किया था हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। भारतीय रेलवे ने यात्रियों के लिए कौन सा हेल्पलाइन नंबर लॉन्च किया है? कौन सा हेल्पलाइन नंबर लॉन्च किया भारतीय रेलवे ने? तो ये हेल्पलाइन नंबर लॉन्च किया है एक सौ उनचालीस, वन थ्री नाइन। अभी भारतीय रेलवे ने ये नंबर लॉन्च किया है कि यात्रियों की सुविधा के लिए, ठीक है, कोई भी प्रॉब्लम हो उनको तो वो वन थ्री नाइन पे कॉल करके अपनी प्रॉब्लम को शेयर कर सकते हैं और पूछ सकते हैं कि क्या इसका समाधान होगा, ठीक है। तो ये क्या है, एक सौ उनचालीस, वन थ्री नाइन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने हानिकारक सनस्क्रीन के इस्तेमाल पर बैन लगाया है? किस देश ने लगाया बैन? जो सनस्क्रीन होती है उसके इस्तेमाल पर। तो ये बैन लगाया है सॉरी पलाऊ ने, ठीक है, पलाऊ ने बैन लगाया है हानिकारक सनस्क्रीन के इस्तेमाल पर, क्योंकि ये जो क्या करती है, ये जो प्रवाल भित्ति होती है उनको बहुत ही नुकसान पहुंचाती है, इस वजह से इन्होंने ये कदम उठाया, ठीक है। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है, आपको बताना है, पाँच जनवरी को, आठ जनवरी को, चार जनवरी को या तीन जनवरी को। तो ये मनाया जाता है चार जनवरी को, ठीक है, सी ऑप्शन is right. तो चार जनवरी को क्या मनाया जाता है? ब्रेल दिवस मनाया जाता है, विश्व ब्रेल दिवस। अब ये क्यों मनाया जाता है? विश्व ब्रेल दिवस इस वजह से मनाया जाता है क्योंकि इस दिन लुइस ब्रेल का जन्म दिवस है। अब लुइस ब्रेल कौन है? तो लुइस ब्रेल वो हैं जिन्होंने दृष्टिबाधित लोगों के लिए ब्रेल लिपि का आविष्कार किया था, ठीक है। चलिए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। महाराष्ट्र सरकार ने सावित्रीबाई फुले की जयंती पर कौन सी पहल शुरू की है?
महाराष्ट्र सरकार ने सावित्रीबाई फुले की जयंती पर कौन सी पहल शुरू की है? तो कौन सी पहल शुरू की है? तो ये की है हमारी साइबर सेफ पहल। बी जो ऑप्शन है वो सही है, ठीक है। साइबर सेफ पहल शुरू की है। ये खासकर क्या होगा, इसका उद्देश्य क्या है? महिलाओं और बच्चों के ऊपर होने वाले जो अत्याचार हैं, ठीक है, जो उनका शोषण है, उसके बारे में जागरूकता फैलाने के लिए साइबर सेफ शुरू किया गया है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने वर्ष 2020 को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वर्ष मनाने की घोषणा की है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी एआई वर्ष मनाने की घोषणा की है, किस राज्य सरकार ने की है? तो ये की है तेलंगाना राज्य सरकार ने वर्ष 2020 को एआई वर्ष मनाने की घोषणा की है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाई हराओबा उत्सव किस राज्य में मनाया गया? तो लाई हराओबा उत्सव किस राज्य में मनाया गया? तो ये मनाया जाता है त्रिपुरा में, ठीक है। B option is right, Tripura में मनाया जाता है लाई हराओबा उत्सव, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसरो, इसरो द्वारा मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र की स्थापना किस शहर में की जाएगी? किस शहर में की जाएगी? तो ये की जाएगी चल्लेकर में, ठीक है। चल्लेकर में मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र की स्थापना की जाएगी। और चल्लेकर कहाँ है? चल्लेकर है कर्नाटक में। ये बेंगलुरु और पुणे को जोड़ने वाले जो नेशनल हाईवे है उसके बीच में पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ इसरो स्थापित करेगा मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र की स्थापना, ठीक है। चलिए अपने बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2020 में किस फिल्म को बेस्ट मोशन पिक्चर ड्रामा का खिताब मिला? तो किस फिल्म को मिला 2020 का ऑस्कर? गोल्डन ग्लोब, ग्लोब वही होता ऑस्कर, ठीक है। तो ये मिला 1917, बी जो ऑप्शन है सही है, ठीक है। 1917 को गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2020 में बेस्ट मोशन पिक्चर ड्रामा का खिताब मिला, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। झारखंड के विधानसभा अध्यक्ष कौन है? होता ना, झारखंड के विधानसभा अध्यक्ष कौन है? तो झारखंड के विधानसभा अध्यक्ष हैं Rabindranath Mahto. C option is right. तो झारखंड के विधानसभा अध्यक्ष बने रविंद्रनाथ महतो। अभी अभी वहाँ विधानसभा चुनाव हुआ था जिसमें कि हेमंत सोरेन की सरकार बन गई है। अब वहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं वो है हेमंत सोरेन, वहाँ के जो विधानसभा अध्यक्ष हैं वो है रविन्द्रनाथ महतो। और झारखंड की राजधानी कहाँ है? झारखंड की राजधानी है रांची, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
नासा के किस उपग्रह ने पृथ्वी के समान आकार वाले एक नए ग्रह की खोज की है? तो किस नासा के किस उपग्रह ने खोज की है? तो ये क्या क्रू ड्रैगन है या हबल है या टेस है या हायाबुसा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टेस, टी ई एस एस। ठीक है, टी ई एस एस ने किसकी खोज की? पृथ्वी के समान आकार वाले नए ग्रह की खोज की। तो टी ई एस एस का फुल फॉर्म होता है ट्रांजिटिंग एक्सोप्लेनेट सर्वे सैटेलाइट। ठीक है, क्या होता है? ट्रांजिटिंग एक्सोप्लेनेट सर्वे सैटेलाइट। तो इस सैटेलाइट ने पृथ्वी के समान आकार वाले एक नए उपग्रह की, सॉरी, एक नए ग्रह की खोज की है जो पृथ्वी से 101.5 प्रकाश वर्ष दूर है। और वैज्ञानिकों ने क्या बताया कि इस पे जीवन होने की संभावना हो सकती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? प्रवासी भारतीय दिवस ये मनाया जाता है आपका सी 9 जनवरी को। ठीक है, 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। और क्यों मनाया जाता है ये? क्योंकि इस दिन 9 जनवरी दो उन्नीस सौ पंद्रह को गांधी जी साउथ अफ्रीका से भारत वापस आए थे, तो इस वजह से 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। नाडा, नाडा ने किस भारतीय भारोत्तोलक पर 4 साल का प्रतिबंध लगाया है? किस भारतीय भारोत्तोलक पर 4 साल का प्रतिबंध लगाया है नाडा ने? तो ये लगाया है ए सरबजीत कौर पर। ठीक है, सरबजीत कौर पर नाडा ने 4 साल का प्रतिबंध लगाया है। अब नाडा कौन है? नाडा है नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी। ठीक है, ये क्या है? यह भारत में खेलों में डोपिंग कंट्रोल प्रोग्राम की मॉनिटरिंग के लिए जाना जाता है। ठीक है, इसकी स्थापना हुई थी 1890 में, सॉरी, इसकी स्थापना सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट 1890 के तहत 2005 में की गई थी। ठीक है, 2005 में इसकी स्थापना की गई थी। और इसका उद्देश्य क्या है? भारत में डोप मुक्त खेल सुनिश्चित करवाना या डोप मुक्त जो खेल होते हैं वो करवाना। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। किस राज्य में धनु यात्रा का आयोजन किया गया था? किस राज्य में किया गया था धनु यात्रा का आयोजन? तो ये किया गया था उड़ीसा में। ठीक है, C option is right. Orissa में क्या गया था? धनु यात्रा का आयोजन किया गया था। चलिए अब उड़ीसा के बारे में जानते हैं। उड़ीसा की राजधानी है भुवनेश्वर। उड़ीसा के जो करंट मुख्यमंत्री हैं वो है नवीन पटनायक और उड़ीसा के जो गवर्नर हैं वो हैं गणेशी लाल जी। ठीक है, बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र, चुनौतियां और अवसर मिकॉस थ्री पर तीसरी अंतर्राष्ट्रीय संगोष्ठी किस शहर में आयोजित की गई? तो किस शहर शहर में आयोजित की गई मिकॉस थ्री पर अंतर्राष्ट्रीय संगोष्ठी? तो ये आयोजित की गई कोच्चि में, ठीक है, केरल कोच्चि में आयोजित की गई मिकॉस थ्री, ठीक है। चलिए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ग्लोबल इन्वेस्टर्स मीट एसेंट 2020 भारत के किस शहर में किया गया? तो किस किस शहर में किया गया असेंट 2020? तो ये किया गया, ये भी कोच्चि में किया गया, ठीक है, केरल के कोच्चि में ये इन्वेस्टर्स मीट की गई है, ठीक है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दिल्ली साइकिल वॉक की आधारशिला किसने रखी है? किसने रखी दिल्ली साइकिल वॉक की आधारशिला? तो ये रखी है हमारे अमित शाह जी ने, जो केंद्रीय गृह मंत्री हैं, उन्होंने दिल्ली साइकिल वॉक की आधारशिला रखी है, ठीक है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। किस राज्य सरकार ने Vikram Sarabhai children innovation centre V S C I C स्थापित करने की घोषणा की है? तो किस राज्य सरकार ने घोषणा की है? तो ये घोषणा की है गुजरात राज्य सरकार ने, ठीक है। गुजरात राज्य सरकार ने घोषणा की है कि वे Vikram Sarabhai children innovation centre की स्थापना करेंगे, ठीक है। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अल नगाह भारत और किस देश के बीच सैन्य अभ्यास है? अल नगाह भारत और किस देश के बीच सैन्य अभ्यास है? तो ये है भारत और ओमान के बीच ये सैन्य अभ्यास हुआ है अल नगाह, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना पच्चीस अपना क्वेश्चन। निम्नलिखित में से किसने मलेशियन मास्टर्स बैडमिंटन टूर्नामेंट जीता है? तो किसने जीता है मलेशियन मास्टर्स बैडमिंटन टूर्नामेंट? तो ये जीता हमारे केंटो मोमोटा ने, ठीक है। केंटो मोमोटा ने मास्टर्स बैडमिंटन टूर्नामेंट जीता है। इन्होंने हराया है विक्टर एक्सेलसेन को और इन्होंने जीता है मलेशियन मास्टर बैडमिंटन टूर्नामेंट। तो गाइज ये थे हमारे एक से पंद्रह जनवरी के most most important current affairs और करंट अफेयर्स के।